हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन का पहला वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जरूर इस वीडियो को देख लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले आज के दिन की एक बहुत ही शानदार BREAKING NEWS के बारे में। यस, यहाँ पे आज के दिन की बात करें तो निफ्टी 50 ऑलरेडी अगर हम लोग कहें तो 18,000 के ऊपर चल रहा है, तब तक हम लोग बुलिश पैटर्न पे ही यहाँ पे चल रहे हैं, हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। अनटिल अनलेस विदेश से कोई नेगेटिव खबर ना आ जाए तब तक इस लेवल के नीचे जाना, 18,000 के नीचे जाना थोड़ा मुश्किल यहाँ पे फिलहाल तो नज़र यहाँ पे आ रहा है। एनीवेज, बट फिलहाल बाजार जिस लेवल पे हम लोग को चलते हुए देखने को मिल रहा है, एक पॉजिटिव माहौल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ज़्यादा तेज़ी तो नहीं है, एक साइडवेज पैटर्न यहाँ पे चल रहा है, बट स्टिल नेगेटिविटी देखने को यहाँ पे नहीं मिल रही, यही सबसे बड़ी पॉजिटिविटी है। एंड ऐसे माहौल में आप सभी लोगों को पता है कि IPO लाने का सबसे बेस्ट टाइम होता है। IPO लाने वक्त आप सभी लोगों को पता है कि अगर मेरी भी कंपनी होगी, अगर आपकी कंपनी होगी, आप क्या चाहोगे कि आपके IPO को ज़्यादा से ज़्यादा रिस्पॉन्स मिले। एंड ज़्यादा से ज़्यादा रिस्पॉन्स कब मिलता है? जब मार्केट में पॉजिटिविटी बनी रहती है तभी। अगर मार्केट यहाँ पे गिर रहा है, 10-10% की गिरावट हो रही है, 15-15% स्टॉक्स गिर रहे हैं, क्या ऐसे माहौल में IPO लाया जाता है? बिल्कुल भी नहीं। सो, इसीलिए दोस्तों यहाँ पे IPO का बाजार अभी हम लोग को बहुत ही ज़्यादा शानदार तरीके से चलते हुए देखने को मिल रहा है। एंड इसी IPO के बाजार में यहाँ पे TATA ग्रुप भी अभी एंटर करने वाला है। यस दोस्तों, यहाँ पे एक रिपोर्ट के जरिए, सोर्सेस के जरिए एक बहुत ही शानदार खबर सामने आते हुए देखने को मिल रही है कि TATA ग्रुप, अभी TATA के पास बहुत सारी कंपनीज है, Stock Market में तो हम लोग को कुछ ही कंपनियां लिस्टेड देखने को मिल रही है, तो ऐसे अनलिस्टेड बहुत सारी TATA की कंपनियां हैं, तो उनमें से एक कंपनी अभी Stock Market में यहाँ पे लिस्ट होने यहाँ पे जा रही है। ऐसी खबर रिपोर्ट के जरिए, सोर्सेज के जरिए आते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। सो वो कंपनी कौन सी है, उससे रिलेटेड क्या डिटेल्स है, सारी चीज़ें बताना चाहूँगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो Tata Motor is planning to publicly list its global product engineering and digital services subsidiary Tata Technologies and has appointed banker for IPO according to the report. So बहुत सारी चीज़ें हम लोग को फर्स्ट पैराग्राफ में पढ़ने को देखने को मिली। IPO किसका आने वाला है? TATA टेक नाम की कंपनी, पूरा नाम है TATA TECHNOLOGIES. सो ये किसकी सब्सिडरी है? TATA मोटर की। इसका अर्थ क्या है कि TATA मोटर के पास TATA टेक्नोलॉजी के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर्स है। सब्सिडरी है मतलब 50% से ज़्यादा शेयर्स तो TATA मोटर के ही पास है। सो TATA मोटर प्लान कर रहा है मतलब क्या कि यहाँ पे हम लोगों को शायद से OFS आते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है कि TATA मोटर OFS यहाँ पे लाएंगे, मतलब IPO ही बोला जाता है उसमें। वो यहाँ पे क्या करेंगे, TATA मोटर कुछ अपनी हिस्सेदारी यहाँ पे बेचेंगे। एंड बताइए ये भी जा रहा है कि OFS के साथ साथ फ्रेश इशू भी रहने वाला है। फ्रेश इशू मतलब ओएफएस रहेगा वो तो उनके पुराने जो शेयर होल्डर्स रहेंगे, जैसे कि टाटा मोटर अपनी कुछ हिस्सेदारी बेचेंगे तो वो टाटा मोटर के पास पैसा चला जाएगा। एंड बाकी जो फ्रेश इशू रहेगा वो कंप्लीटली पैसा किसके पास चला जाएगा, टाटा टेक के पास चला जाएगा, जिसका वो इस्तेमाल अपने पर्पस के लिए कर सकते हैं। मतलब चाहे तो वो एक्सपांशन के लिए कर सकते हैं, कैपेक्स के लिए कर सकते हैं, वर्किंग कैपिटल के लिए कर सकते हैं, कोई कर्जा होगा तो उसको हटाने के लिए कर सकते हैं। वो तो हर किसी का जनरल पर्पस वो रहता है, उसके हिसाब से वो आईपीओ लाएंगे तब वो वहाँ पे बता देंगे। सो फिलहाल इतना तो हम लोग को पता चला है कि टाटा मोटर की जो सब्सिडरी है वो अभी हम लोग को बाजार में शायद से लिस्ट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं, क्योंकि मैंने जो पॉइंट हाईलाइट किया है अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट्स, इसको भूलना नहीं है। सो दोस्तों इस आईपीओ का एक्साइटमेंट इसीलिए सबसे ज़्यादा रहेगा क्योंकि टाटा ग्रुप की अगर मैं बात करूं, उनका जो, अ, आईपीओ हम लोग को देखने को मिला था इसके पहले का, वो 2004 में देखने को मिला था। कौन सा आईपीओ था वो? वो था टीसीएस का आईपीओ, केवल साढ़े पाँच हज़ार करोड़ का आईपीओ था। आज दोस्तों वो साढ़े पाँच हज़ार करोड़ की कंपनी 2004 वाली आप देख सकते हो कहाँ से कहाँ पहुँच गई। 2024 में 20 साल हो जाएंगे लिस्टिंग के हिसाब से। एंड आज देख सक-, मतलब समझ में आ रहा है कि बिजनेस में दम होना चाहिए। अगर बिजनेस में दम रहेगा तो आपकी कंपनी कहाँ से कहाँ मतलब ग्रो हो सकती है एंड कितने लोगों को इस कंपनी ने करोड़पति यहाँ पे बना दिया है। मतलब मैं टीसीएस को कभी भूल नहीं सकता अपने लाइफ में, इतना शानदार परफॉर्मेंस इस कंपनी ने यहाँ पे अपने इन्वेस्टर को कमा कर यहाँ पे दिया है। टीसीएस की बात करें, इन्फोसिस की बात करें, अफलातून कंपनीज है। देन अगर हम लोग बात करें आईपीओ लाना है तो बैंकर्स की तो ज़रूरत पड़ेगी ही, तो सिटी ग्रुप फिलहाल यहाँ पे सामने आ रहा है। अगेन सेम चीज़ अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट कि शायद से सिटी ग्रुप के थ्रू यहाँ पे ये आईपीओ लाने का प्ल-, प्लान यहाँ पे कर रहे हैं, कोई तो बैंकर यहाँ पे लगता है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो फॉर्मेलिटीज़, फॉर्मेलिटी मतलब अभी जैसे ही रिपोर्ट के जरिए, सोर्सेज के जरिए सामने खबर आई तो टाटा टेक्नोलॉजीज, उसी के साथ साथ सिटी ग्रुप जो है उनको यहाँ पे पूछा गया क्या आप कोई आईपीओ ला रहे हैं, तो ऑब्वियसली ये कॉमन सेंस वाली बात है कि उन्होंने रिस्पॉन्ड यहाँ पे नहीं किया है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, एस्पेक्ट के और अभी हम लोग आ चुके हैं। जो टाटा टेक्नोलॉजी, ये जो कंपनी आप लोगों को देखने को मिल रही ना, तो कितना कितना शेयर होल्डिंग पैटर्न है, तो उसका शेयर होल्डिंग पैटर्न में है 72.48% टाटा मोटर के पास है। तो इसीलिए जैसे बोला गया कि ये इसकी सब्सिडरी, मैक्सिमम तो मेजॉरिटी शेयर्स टाटा मोटर के पास है, मतलब टाटा के शेयर्स तो टाटा के ही पास रहते हैं, या तो किसी और कंपनी के पास रहेंगे या फिर खुद के ही, मतलब टाटा ग्रुप के ही अंदर रहते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे अल्फा टीसी होल्डिंग, ये जो कंपनी उसके पास है लगभग लगभग 9% की holding. Then Tata capital growth fund, उसके पास है लगभग 4.5% की होल्डिंग। तो अगर मैं कुल मिला के टोटल कर दूं तो 72, देन 8.9 मतलब 9% एंड 4.5% रफली फिर भी देखा गया तो 85-86% की होल्डिंग नज़र यहाँ पे तो मुझे आ रही है। तो स्टिल यहाँ पे लगभग 15-16% यहाँ पे ऊपर नीचे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो it's other investor include Tata motor finance है, टाटा एंटरप्राइज ओवरसीज है। सो ऐसे बहुत सारे अलग-अलग कंपनीज भी हम लोग को देखने को मिल रही है जो कि इनमें यहाँ पे इन्वेस्टेड है। सो यहाँ पे कुल मिला के बात कर दूँ तो इतना आपको पता चल गया कि टाटा टेक्नोलॉजी का आईपीओ लाने का प्लान यहाँ पे कर रहे हैं। आईपीओ में हम लोगों को क्या देखने को मिलेगा, ओएफएस देखने को मिलेगा, प्लस यहाँ पे फ्रेश इशू भी रह सकता है, ऐसे रिपोर्ट के जरिए, सोर्सेज के जरिए चीज़ें फिलहाल तो सामने यहाँ पे आ रही है। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि कंपनी का अभी तक का परफॉर्मेंस कैसे रहा है, तो according to the data available thirty first March twenty two के हिसाब से तो कंपनी का जो अभी तक का मैं बात करूँ तो रेवेन्यू है लगभग 3,530 करोड़ एंड उसमें 48% की जंप देखने को यहाँ पे मिली थी। एंड नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे कंपनी के प्रॉफिट में भी लगभग 83% की जंप देखने को मिली थी, विच इज़ अप्रॉक्सीमेटली 437 करोड़। तो कंपनी का बिजनेस तो बहुत अच्छा खासा चलते हुए देखने को मिल रहा है, जहाँ पे आप इजीली देख सकते हो कंपनी का रेवेन्यू भी ग्रो हो रहा है एंड कंपनी के एक्सपेंस भी कंट्रोल में रहेंगे बिकॉज कंपनी का प्रॉफिट भी शानदार ग्रो होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट वाला ये IPO शायद से यहाँ पे बन सकता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो ये कंपनी ऐसी वैसी एरी गैरी कंपनी नहीं है। TATA TECHNOLOGIES में लगभग देखा गया 9 से दस हज़ार लोग यहाँ पे अक्रॉस दी वर्ल्ड काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिलते हैं। इनके अगर हम लोग क्लाइंट्स की भी बात करें तो North America, Europe, Asia Pacific की अगर हम लोग रीजन्स की बात करें तो वहाँ पे भी हम लोग का इनका प्रेजेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो बेसिकली देखा गया तो ये टेक से रिलेटेड एक और कंपनी हम लोग को बाजार में आते हुए देखने को मिलेगी। पहले तो टीसीएस भी है, TATA लेक्सी भी है एंड TATA टेक भी हम लोग को एंटर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, ये वाला जो डेटा है वो उन लोगों के लिए है जो कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से इस कंपनी को सीरियसली यहाँ पे स्टडी करना चाहते हैं। मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो the company has 18 global delivery centre and 4 business segments, जिसमें अगर हम लोग बात करें इंजीनियरिंग आर एन डी है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट है, अ, मतलब सर्विसेज से रिलेटेड बात करूँ तो डीईएस की बात करें, डिजिटल एंटरप्राइज सॉल्यूशन प्रोवाइड करने का काम ये कंपनी करती है। देन एजुकेशन ऑफरिंग की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, उसी के साथ साथ value added reselling and I products offering की अगर हम लोग बात करें तो इस बिजनेस सेगमेंट में, मतलब ये मेजर इनके चार बिजनेस सेगमेंट में ये कंपनी काम करते हुए देखने को यहाँ पे फिलहाल तो मिल रही है। तो ये सारी डिटेल्स उन लोगों के लिए जो अगर इनका IPO आता है तो, एंड अगर आप उनको लॉन्ग टर्म के हिसाब से कंसिडर करना चाहते होंगे तो, तो उनके लिए ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट यहाँ पे ज़रूर रहेंगी। सो, यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि रिपोर्ट के जरिए, सोर्सेज के जरिए फिलहाल तो ये खबर हम लोग को सामने आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन दोस्तों एक और हिडन बात भी है। हिडन बात यह है कि शायद से ये तो IPO मतलब फुल स्विंग में चल रहा है। कौन सा? ये जो मैंने आप लोगों को बताया TATA टेक का। TATA टेक की अगर मैं बात करूँ ये तो फुल स्विंग में, अ, ये भी बताया जा रहा है कि छः महीने के अंदर अंदर ये IPO बाजार में आ सकता है। छः महीना मतलब यहाँ पे 2024 के, अ, फर्स्ट क्वार्टर की अगर मैं बात करूँ, मतलब अप्रैल मई जून की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे हम कह सकते हैं मतलब हार्डली सिक्स मंथ के अंदर अंदर यहाँ पे ये IPO आते हुए देखने को मिल सकता है। अभी शायद से कंपनी डीआरएचपी फाइल करने से रिलेटेड भी सारे प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट ऑलमोस्ट करते हुए देखने को भी यहाँ पे मिल चुकी है। सिर्फ ऑफिशियली अनाउंसमेंट होना बाकी है, दैट्स इट. सो ये सारी खबरें के चलते TATA टेक का तो IPO आएगा ही आएगा, प्लस उसी के साथ साथ बोला जा रहा है कि माइट बी TATA SKY का भी, जो कि अनदर TATA ग्रुप कंपनी है, is also planning to launch its IPO.
सो ये देखना पड़ेगा कि वो IPO लाते हैं कि नहीं, बट इसके जो चांसेस है TATA SKY के वो इतने स्ट्रांग अभी तक तो नज़र नहीं आ रहे जितना का TATA टेक से रिलेटेड खबरें अवेलेबल है कि कितना वो IPO ला सकता है, क्या परसेंटेज है, कितना कलेक्शन करने की बात कर रहे हैं। तो इसीलिए मैं इतना कह सकता हूँ कि TATA SKY ये एक हिडन खबर हम लोग को फिलहाल तो देखने को मिल रही है, बट जो अभी की जो मेजर खबर है TATA टेक से रिलेटेड वो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दी है। सो आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी मेन इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट्स थे वो मैंने आपके सामने रखे हैं। मुझे पता है मैं बहुत ज़्यादा रिपीटेशन करता हूँ, बट येस मैं वापस जाते हुए रिपीटेशन करना चाहूँगा। ये सारी खबरें रिपोर्ट्स एंड सोर्सेज के जरिए है। शायद से TATA ग्रुप इसके बाद ऐसा भी बोल सकता है कि नहीं ऐसी ये अफवाह करके हम हमको यहाँ पे ऐसा IPO लाने वाला है नहीं ये करके, बट देख लेते यहाँ पे देखा गया तो इसके पहले भी ऐसी बहुत सारे रिपोर्ट्स हम लोग को कवर होते हुए देखने को यहाँ पे मिले हैं। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, जरूर प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।